नमस्कार, आप सभी का स्वागत है the Education में। Bihar_पुलिस_कांस्टेबल 20 January का जो एग्जाम कैंसिल किया गया है, अब री एग्जाम को लेकर मंथन शुरू हो गया है और बहुत ही जल्द आप सभी को ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकारी मिल जाएगी कि Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का दूसरे चरण का एग्जाम कब लिया जाएगा। और न्यूज़पेपर के माध्यम से भी जो जानकारी प्रकाशित की गई है, जिसके माध्यम से आप सभी को बताएंगे कि Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का एग्जाम कब तक संभव है और किस डेट को एग्जाम लिया जा सकता है, इसकी पूरी जानकारी आप लोग को देंगे। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, न्यूज़पेपर के माध्यम से जानकारी दी गई है कि सिपाही बहाली परीक्षा की तारीख पर मंथन शुरू हो गया है। केंद्रीय चयन चयन बोर्ड सिपाही भर्ती के लिए बचे हुए अभ्यर्थियों के लिए लिखित परीक्षा को लेकर केंद्र केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अधिकारियों ने सोमवार को मंथन किया है। सभी जिलों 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 से संभावित तिथियों को लेकर जानकारी जुटाई जा रही है। परिषद ने ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों के लिए 20 January को होने वाली दूसरे चरण की लिखित परीक्षा को 15 January को स्थगित कर दिया था। अब अगली तिथि निर्धारित की जानी है। बोर्ड किसी भी सूरत में होली से पहले ही परीक्षा पर विचार कर रहा है। यानी होली की बात करें तो होली 9 से 9 या 10 मार्च को होली है और उससे पहले ही आपका एग्जाम Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का दूसरे चरण का एग्जाम लिया जाएगा। और एग्जाम की बात करें तो एग्जाम February में ही किसी भी हालत में लिया जाएगा। और इससे पहले एक, एक प्रॉब्लम और है कि बिहार बोर्ड का एग्जाम भी February में ही लिया जा रहा है और उसी बीच समय निकाल कर Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का एग्जाम होगा। और एग्जाम की बात करें तो एग्जाम February में किसी संडे को ही निकाला जाएगा। जानकारी के अनुसार जो हमें न्यूज़पेपर के अलावा जो जानकारी हमने हासिल किया है उस जानकारी में बताया जा रहा है कि 9 February को या 16 February को Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का एग्जाम हो सकता है। ऐसे दोस्तों, आप लोग कंफर्म हो जाए कि 26 January तक आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी कि Bihar_पुलिस_कांस्टेबल एग्जाम कब लिया जाएगा। और पूरी उम्मीद है कि Bihar_पुलिस_कांस्टेबल का एग्जाम February में ही लिया जाएगा। हो सकता है 9 February को या 16 February को एग्जाम आपका हो जाएगा। तो दोस्तों, तब तक अगर आप लोग Bihar_पुलिस_कांस्टेबल में अगर लिखित परीक्षा देने वाले हैं तो आप लोग अपनी तैयारी में लग जाए। तो दोस्तों, फिलहाल इतना ही। Thank you watching for video.